हलो आपरिवान आज हम बात करेंगे साड़ी के साथ ऑक्सिदाइज जोल्री को कैसे स्टाइल करना चाहिए मैं बात करूँगी कुछ स्टाइलिंग टिप्स के बारे में मैं हूँ पारूल और मेरी यूटिव चानल भी कलरफल में आपका स्वागत है अगर आप साड़ी के साथ सिल्वर जोल्री को पहनना चाहते हैं तो आपको कलर, प्रिंट और फैब्रिक पर ध्यान देना होगा मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि ऑक्सिडाइज जोल्री, सॉलिड कलर्स या प्लेन आउटफिट्स के साथ बहुत अच्छी लगती है आप प्लेन साड़ी के साथ ऑक्सिडाइज जोल्री पहन सकते हैं अगर आपने प्लेन साड़ी पहनी है और आप अपनी लुक को सिंपल रखना चाते हैं लेकिन उसे क्लासी लुक भी देना चाते हैं तो आप उसके साथ सिल्वर जोल्री पहनी हैं अगर आप daily wear या office wear के लिए साड़ी पहन रहे है तो आप साड़ी के साथ pendant necklace पहन सकते है या फिर आप earrings पहन सकते है जुमका पहन ले या बाली पहन ले and that is more than enough इस छोटी सी addition आपके entire साड़ी के look को change करतेगा अगर आपको किसी party या function में जाना है तो आप अपनी plain साड़ी के साथ boat neck या deep neck blouse बहन सकते है या square neck blouse बहन सकते है और उसके साथ आप चोकर पती necklace बहन सकते है चोकर पती एक close fitting necklace होता है जो बिलकुल आपकी garden के साथ चिपका होता है आप चोकर पती को collar neck के साथ भी बहन सकते है आप Off- Shoulder Blouse के साथ ये बे इस तरह के Knickles पहन सकते हैं आप Deep V Neck Line के साथ Short, Full Knickles पहन सकते हैं अगर आप Deep Neck पहनना पसंद नहीं करते हैं तो आप Round Neck के साथ Long Chain Pendant पहन सकते हैं या आप कानों में चुमके पहन सकते हैं या Studs पहन सकते हैं आप layered necklaces पहन सकते हैं या long chain pendants पहन सकते हैं आप उनके साथ जुंके पहन सकते हैं, studs पहन सकते हैं studs jewelry plain fabrics के साथ बहुत अच्छी लगती है लेकिन अगर आपकी साड़ी पर pattern बना है और आप jewelry भी पहनना चाहते हैं तो आप साड़ी के साथ plain blouse पहने या printed blouse के साथ plain blouse पहन सकते हैं पर print बहुत कम होना चाहिए, print on print jewelry के look को खतम कर देता है अगर आपके पस कोई choice नहीं है, आपका blouse पहन सकते हैं, साड़ी पहना चाहते हैं तो आप जुमके पहन सकते हैं, बड़े बड़े जुमके आते हैं वो बहुत खुब स्रत लगते हैं साड़ी के साथ, आप studs पहन सकते हैं प्रिंट्स के साथ अपनी jewelry जो है वो आप कम रखे, क्योंकि printed जो fabric है वो jewelry को खा लेता है, उसकी look को खतम कर देता है अगर आपके साड़ी का border colorful है, या काफी उस पे work क्या है, या design बना है, तो आप long chain pendants पहने जो आपके साड़ी के border को cross कर लें, साड़ी के border पर fall ना करें, या फिर आप चोकर necklace है, चोकर पटी necklace भी पहन सकते हैं आप दो-तिन necklace को एक साथ भी pair कर सकते हैं, जैसे कि चोकर पटी है तो आप उसके साथ long chain pendant पहन सकते हैं आप चोकर पटी को heavy रख सकते हैं और आपका जो chain pendant है अगर उसकी chain बहुत लंबी है तो आप उसका pendant set भी heavy रख सकते हैं otherwise अगर आपकी चोकर पटी जो है वो heavy है तो आप pendant set को थोड़ा light रखिए और या फिर आप pendant set heavy पहन रहे तो चोकर पटी को थोड़ा light रखिए आप उनको जुम को साथ या starts प्यार कर सकते हैं आप इस तरह से और भी जूएल्री जो आपको पसंद है अगर आप कोई ring पहन ना चाहते हैं आप रिंग पहन सकते हैं तो इस तरह से आप अपनी जूएल्री को mix and match कर सकते हैं बहुत सारी जूएल्री को एक दूस्टे के बहुत अच्छी लगते हैं तो आप उस तरह की मैचिंग जोल्री पहन सकते हैं अगर आप ब्राइट कलर की साड़ी पहन रहे हैं पहन रहे हैं तो आप Contrast Jewelry पहन सकते हैं अगर आप सिल्क साड़ी के साथ Oxidized Jewelry पहना चाहते हैं तो आप पहन सकते हैं इस यूर चोईस बस एक बात का ध्यान रखें कि उसपügen करते हैं उस पर Silver Work होना चाहिए golden work वाली silk की साड़ी बिल के साथ silver jewelry बिलकुल भी न पहने इट इस अ बिग नू आप gold work की साड़ी के साथ oxidized gold jewelry पहन सकते हैं कोई भी golden jewelry पहन सकते हैं तो ये थे मेरे कुछ styling tips कि आपको oxidized jewelry को साड़ी के साथ कैसे पहनना है आज की वीडियो में इत्ता ही, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करें, मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें, तब तक के लिए टेक केर और बाबाई